नमस्ते भाईयों, Android वेडी में आप सभी का स्वागत है Infinix ने अपना लेटेस्ट बजे सीरीज का स्मार्ट फोन लांच कर दिया है जो कि है Infinix Smart 7 इस फोन के अंदर आप लोगो देखने को मिल जाएगा 6000 मिल जाएगा 6000 मिल एम्पर का बैटरी 4GV का RAM, 64GV का इंटर्नल स्टोरेज जो कि आप लोग अप टू 7GV तब एक्सपैंड कर सकते है साथी में 6.6 इंच का एक बड़ा डिस्पले इतना सब कुछ मिलेगा आप लोगो सिर्फ और सिर्फ अंदर 7,500 रुपीज के अंदर में चलिए इस वीडियो के अंदर हम लोग देख लेते हैं क्या है इस फोन के अंदर box content साथी में इस फोन के overall features, camera samples, सब कुछ देखेगा इस वीडियो में तो चलिए सुरू करते हैं आज का वीडियो तो वायो यह है Infinix Smart 7 का box packaging जैसे का आप लोग देख सकते हैं फ्रेंट में Smart 7, 6000 mAh का बैटरी लिखा गया है साथी में यहाँ पर अप टू 7GB RAM एक्सपैंड कर सकते हैं यह चीज लिखा गया है पीछे पे देखेंगे कुछ की specification है जैसे 6.6 इंच का HD flash डिस्पले है Octa-Core का प्रोसेसर है 13MP का AI dual camera है 7GB का RAM आप टू आप लोग एक्सपैंड कर सकते हैं Type-C का port, fingerprint और face unlock दोन ही आप लोग को मिल जाता है यहाँ पे box के अंदर first में आप लोग को Infinix का Smart 7 देखने को मिलेगा उसके बाद में आप लोग को मिलेगा एक power adapter जोकी एक 10W का power adapter है साथ ही में आप लोग को एक USB A to USB C cable मिलेगा उसके बाद आप लोग को मिलेगा एक SIM ejector pin और user manual और warranty guide फाइनले आप लोग को यहाँ पे मिलेगा एक transparent hard case जोकी बहुत ही अच्छी से यहाँ पे fit हो जाता है तो भाईयो यह है हमारा Infinix का Smart 7 और इस बार का design देख सकते हैं काफी unique है पीछे में इस बार glossy design छोड़के थोड़के मैट फिनिस के ऊपर dual tone color के अंदर में design बनाया गया है camera island और fingerprint sensor एक ही module के अंदर आ जाता है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं जो कि इसके looks को काफी enhance करता है overall पीछे से looks काफी impressive है सारे 7000 का phone कोई भी नहीं बता पाएगा phone के physical overview के बारे में बात करें तो right side में मिलेगा power button और volume rockers left side में मिलेगा यहाँ पे SIM tray जिसके अंदर में दो SIM और एक memory card आप लगा सकते हैं 4.6 inch का HD plus display जो की drop notch के साथ आता है चिंज देख सकते थोड़े बड़े हैं लेकिन इस price range के अंदर में यह expected है इस से अच्छा display वाला phone आप लोग को इस price range के अंदर generally देखने को नहीं मिलता है फोन के specification के बारे में बात करें तो यहाँ पर मिलता है Unisoc का octa-core processor उसके साथ में 4GB का RAM जो RAM fusion technology के साथ में 7GB तक expand हो सकता है rare में 13 MP का dual camera setup मिलता है जिसका secondary sensor एक AI sensor है जो की उतना भी useful नहीं है और front में 5MP का selfie camera दिया गया है 6000 mAh का large battery है इस phone के अंदर में और finally यहाँ पे 6.6 inch का HD plus display आप लोगो देखने को मिलेगा phone out of the box Android 12 के साथ में आता है जिसके अंदर में Infinix का XOS 12 का skin चड़ाया गया है phone deadry life में basic users के लिए ठीक है जो basic apps यूज़ करते हैं जैसे YouTube, Facebook, WhatsApp बगेरा चोटे-मोटे games जैसे cat decrease या सब्यों surface भी अच्छे से चल जाएंगे लेकिन phone के अंदर heavy games नहीं चल पाएगा camera से मैंने कुछ photos capture किये हैं आप लोग देख सकते हैं initial testing है तो मैं अपना कोई opinion नहीं दूँगा आप लोग खुद देख कर सकते हैं phone में security की जाब से fingerprint sensor और face unlock का support भी मिल जाता है दोनों का ही speed decent है जैसे कि देख सकते हैं phone का जो price रखा गया है वह है 7,299 यान कि 7,300 रुपे में आप लोगो काफी अच्छे specs और features सिर्फ इंफिनिक सी provide कर रहा है अगर आप लोग budget के अंदर all-rounder phone ढून रहा है या फिर आपके घर के student के लिए online classes के लिए एक smartphone लेना चाहते है या एक secondary phone लेना जाते है जिसमें सिर्फ basic functions ही use होंगे तो आप लोग इस phone को consider कर सकते हैं इस phone के regarding कोई भी queries या video request हो तो नीचे comment कर देना वीडियो पसंद आया तो like share कर देना और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल क्रों subscribe जरूर करें तो मिलता है अगले वीडियो में